आज हम आपके सामने प्रस्तुत करने जा रहे हैं SadhviPramukha Kanakprabha जी का साध्वी प्रमुखा बनने के पचास वर्ष का सफ़र, जो कि भारतीय इतिहासकार विजय नाहर द्वारा लिखा गया है। SadhviPramukha श्री Kanakprabha जी Terapanth धर्म संघ में जिस ऊंचाई में पहुंची, जितना उत्कर्ष प्राप्त किया, उसकी कल्पना उस समय में नहीं की जा सकती थी जब वह अपनी मातुश्री के गर्भ से बाहर आई। उस समय तो वे अनचाही अपशुगनी ही थी। माता पिता व परिवारजन दो बालिकाओं के जन्म के बाद पुत्र रत्न की प्रतीक्षा कर रहे थे, जो खानदान का नाम रोशन करेगा, वंश चलाएगा। परंतु उन सब की अपेक्षा के विरुद्ध जन्म लिया एक बालिका ने माता पिता पर तुषारापात हो गया। बुआ व दोनों बड़ी बहनें रोने लगी। घर परिवार का वातावरण नैराश्य व उदासीनता से भर गया। पिताश्री सूरजमल जी वैद ने पंडित जी को बुलाया, जन्म कुंडली बनवाई। बुआ जी ने एक रुपया दक्षिणा दी। पंडित जी बोल पड़े, भाई कम से कम दो रुपये तो दो। बुआ जी कहने लगी, पंडित जी यदि लड़का होता तो दो क्या, मैं पूरे पाँच रुपये दे देती और आपका मुंह पतासों से भर देती। पंडित जी विद्वान थे, कहने लगे, सूरजमल जी घर में ऐसी लक्ष्मी का पदार्पण हुआ है जो आपके सारे खानदान का नाम रोशन कर देगी। समाज श्रद्धा भक्ति से इसका नाम स्मरण करेगा। सुनकर संपूर्ण परिवार में आनंद एवं उल्लास छा गया। यह थी साध्वी प्रमुखा जी की जन्म की कथा। औपचारिक शिक्षा के नाम पर मात्र तीसरी कक्षा तक सरकारी विद्यालय में अध्ययन किया। उसके बाद घर के कार्य का भार, बीमार माँ की सेवा का भार, छोटे भाई बहनों व भाणेज भाणजियों की देखरेख का भार आ पड़ा। बचपन से कलावती, जो कि साध्वी प्रमुखा का दीक्षा से पूर्व नाम था, कलावती काम से थकना जानती ही नहीं थी। शांत और शर्मीली थी। बड़ों की आज्ञा पालन व अनुशासन के प्रति पूर्ण जागरूक थी। घर भर के बच्चों को खुश रखना, संस्कार देना, अपने अपने काम पर लगाना, समयानुसार नित्य कर्म करना आदि कार्यों में किंचित भी व्यवधान नहीं आने देना। इसके साथ ही घर भर की साफ सफाई, सबके लिए भोजन नाश्ता तैयार करना, माँ की दवाई व पद्य समय पर देना आदि कार्य करते प्रशासनिक शिक्षण तो मिल गया था। यह सब कार्य करते करते भी कभी झुंझलाहट आना, झिड़कना, ऊंची आवाज़ में डांट डपट करना, क्रोध करना जो व्यक्तियों में सहज आ जाता है, परंतु कलावती में ऐसा कभी नहीं देखा गया। हंसते हंसते मधुर स्मित के साथ सभी के साथ सद्व्यवहार करना, यही था कलावती के जीवन जीने का मर्म। पिताश्री सूरजमल जी एवं माता श्रीमती छोटी बाई को एहसास हुआ कि कलावती अब तेरह वर्ष की हो गई है। उनके पिताजी उनके विवाह की चिंता में डूबने लगे। उनसे बड़ी व सबसे बड़ी बहन का विवाह हो चुका था। उनसे बड़ी बहन दीक्षा लेकर मंजुला श्री बन गई थी। अब इनकी विवाह की चर्चा। कलावती का मन दीक्षा लेने का था, परंतु संकोच व पिताजी का भय अपने मन के उद्गार कैसे प्रकट करे। सगाई हो गई, अब क्या करें। आखिर मन कड़ा कर पिताजी के समक्ष खुल ही गई। पिताजी, मुझे विवाह में कोई रुचि नहीं है, मुझे तो दीक्षा लेनी है। आप व्यर्थ ही कार्य की दौड़ धूप में क्यों परेशान हो रहे हो। श्री सूरजमल जी को बड़ा आश्चर्य हुआ। वे एक टक कलावती को देखते ही रह गए। कुछ क्षण तो उनको विश्वास ही नहीं हुआ कि एक शर्मीली, कम बोलने वाली, थोड़ी सी ऊंची आवाज़ से डरने वाली, नीची गर्दन कर सभी काम करने वाली लड़की में इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई।
फिर भी सूरजमल जी ने पूछा, क्या कह रही हो? क्या यह तुम्हारा पक्का इरादा है? सोच लो। कलावती ने कहा, पूरा विचार करके ही मैं यह बात आपसे कह रही हूँ। यही है साध्वी प्रमुखा श्री जी की महानता की कहानी। जब तक संकल्प नहीं तभी तक, और जब किसी बात के करने का संकल्प कर लिया तो उसे पूरा करके ही दम लेते थे। यह संकल्प शक्ति ही तो थी उस तीसरी पास तेरह वर्ष की बालिका जिसने Terapanth धर्म संघ को इतनी ऊंचाइयों तक पहुंचा दिया। उनकी प्रतिभा अंतर्मुखी एवं मौन रहने वाली बालिका को महान प्रशासिका बना दिया। साध्वी कनकश्री ने योग्य ही लिखा है, आध्यात्म की उच्चतम परंपराओं, संस्कारों एवं जीवन मूल्यों से प्रतिबद्ध एक महान आत्मा का एक ऊर्जा का नाम है साध्वी प्रमुखा कनकश्री जी। उनका जीवन त्याग, तपस्या, तितिक्षा और तेजस्विता का प्रतीक तथा प्रतिभा और पुरुषार्थ का पर्याय है। लाडनू जिला नागौर राजस्थान के बम्बू वाले वेद जो आगे चलकर कलचक्की वाले वेद कहलाए, श्री बुधमल जी वेद परिवार से Terapanth धर्मसंघ में अनेक दीक्षाएं हुई। स्वयं बुधमल जी तत्वज्ञ श्रावक थे। श्रीमद जयाचार्य उनकी श्रद्धा के केंद्र थे। श्री धनराज जी वेद की दो पुत्रियां नजर कंवर एवं हुलास कंवर ने साध्वी दीक्षा ली थी। आचार्य कालूगणी के शासन में इसी परिवार की साध्वी केसर जी ने विक्रम संवत दो हज़ार चार में, साध्वी राज राम कुमारी ने व साध्वी जतन कुमारी जी ने विक्रम संवत दो हज़ार सात में श्री सूरजमल जी वेद के लड़की एवं साध्वी प्रमुखा श्री Kanakprabha जी की बड़ी बहन मंजुला श्री जी ने दीक्षा ग्रहण की। उसके पश्चात विक्रम संवत दो हज़ार सत्रह में वर्तमान साध्वी प्रमुखा Kanakprabha जी ने दीक्षा ग्रहण की। साध्वी प्रमुखा जी की कुंडली देखकर कलकत्ते में पंडित जी ने बताया था कि बालिका का जन्म विक्रम संवत उन्नीस सौ अंठानवे श्रावण कृष्णा त्रयोदशी। कन्या बड़ी भाग्यशाली है, कुल का नाम रोशन करेगी। लक्ष्मी और सरस्वती लक्ष्मी और सरस्वती व शक्ति और ज्योति ने जन्म लिया है। अंक विद्या के अनुसार नौ का अंक बनता है, जो अक्षय अंक है, आध्यात्मिक अंक है। जन्म सर्वसिद्धा त्रयोदशी का है। इसकी जन्म राशि मिथुन है, जिसका स्वामी बुध होता है। बुध प्रधान व्यक्ति बुद्धिजीवी, अनुशासन प्रिय, दृढ़ निश्चयी, होशियार और साहित्य संगीत प्रेमी होते हैं। इनकी नेतृत्व क्षमता मौलिक एवं विशिष्ट होती है। कालांतर में ये संपूर्ण विशेषताएं धीरे धीरे साध्वी Kanakprabha में प्रकट होना प्रारंभ हो गई। विक्रम संवत दो हज़ार तेरह सरदार शहर आचार्य श्री तुलसी के चतुर्मास में कलावती को पारमार्थिक शिक्षण संस्था में प्रवेश की अनुमति मिल गई। संस्था में कलावती ने लेखन, वक्तव्य और काव्य सर्जन की कला में अच्छी नैपुण्यता प्राप्त कर ली थी। कला संस्था में चार वर्ष रही। संस्था में रहते रहते कलावती ने संस्कृत व हिंदी में धारा प्रवाह भाषण देना सीख लिया था। विक्रम संवत दो हज़ार सोलह सम्मेत शिखर जी, जो कि बिहार में स्थित है, में गुरुदेव श्री तुलसी ने कलावती को प्रतिक्रमण सीखने का आदेश दिया। विक्रम संवत दो हज़ार सत्रह आषाढ़ शुक्ल पूर्णिमा शुक्रवार आठ जुलाई उन्नीस सौ साठ गुरु पूर्णिमा के पवित्र दिवस Terapanth द्विशताब्दी समारोह का अभूतपूर्व विराट आयोजन हुआ। आचार्य भिक्षु की Terapanth धर्मसंघ स्थापना की पुण्य भूमि केलवा मेवाड़ में तेरह भाई बहनों की Jain मुनि दीक्षा आचार्य तुलसी के कर कमलों से संपन्न हुई। इन तेरह में कलावती भी एक थी। दीक्षा पूर्व दीक्षार्थियों की ओर से विचार प्रकट करने का सौभाग्य आचार्यवर ने मुमुक्षु कलावती को दिया। अब कलावती का नाम हो गया साध्वी Kanakprabha.
अब साध्वी Kanakprabha गुरुदेव श्री तुलसी की प्रेरक सन्निधि, महासती लाडा जी की वात्सल्यमयी निश्रा व अपनी ज्येष्ठा भगनी साध्वी मंजुला श्री जी की देखरेख में शिक्षा एवं साधना की दिशा में द्रुत गति से प्रगति सोपान चढ़ने लगी। एकाग्रता, नियमितता, सजगता और श्रमपरायणता से कुछ ही समय में सफलता के नए क्षितिज छूने लगी। साध्वी Kanakprabha ने एक माह में ही दस वैकालिक सूत्र को कंठस्थ कर लिया। श्री भिक्षु शब्दानुशासनम वृहदवती गुरुदेव आचार्य तुलसी से अन्य साध्वियों के साथ पढ़ा। साध्वी Kanakprabha की ग्रहण शक्ति, समझ एवं स्मरण शक्ति ने आचार्य तुलसी को बहुत प्रभावित किया। राजसमंद चतुर्मास में आचार्य तुलसी ने साधु साध्वियों की मनोविज्ञान के अध्ययन की परीक्षा ली, जिसमें साध्वी Kanakprabha ने बहुत अच्छा स्थान प्राप्त किया। परीक्षाओं के क्रम में साध्वी Kanakprabha ने चतुर्थ वर्ष की परीक्षा प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण की। पांचवें वर्ष की परीक्षा में प्रथम श्रेणी व विशेष योग्यता प्राप्त की। उदयपुर आचार्य श्री के चतुर्मास के समय योग्यतम प्रथम वर्ष यानी छठे वर्ष की परीक्षा में प्रथम श्रेणी और प्रथम स्थान से उत्तीर्ण की। इसी तरह योग्यतम द्वितीय वर्ष यानी स्नातकोत्तर एम ए के समकक्ष परीक्षा में भी प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण कर आचार्य श्री तुलसी से पुरस्कार प्राप्त किया। यह क्या कम आश्चर्य की बात है कि साध्वी Kanakprabha को दीक्षित हुए कुल चार वर्ष ही नहीं हुए थे, उन्होंने सप्तवर्षीय संघीय पाठ्यक्रम की परीक्षाएं प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण कर ली। इनके साथ ही उन्होंने दस वैकालिक, उत्तराध्ययन, प्रश्न व्याकरण, आचारांग आदि आगम ग्रंथ तथा अनेक दार्शनिक, सैद्धांतिक, तात्विक ग्रंथ व स्तुति काव्य कंठस्थ कर लिए थे।
साध्वी Kanakprabha के व्यक्तित्व में उम्र से पहले ही गंभीरता एवं प्रौढ़ता के दर्शन होने लगे थे। वे अत्यंत थोड़े समय में ही प्रखर प्रतिभा संपन्न साध्वी के रूप में संघ पटल पर स्थापित हो गई। विक्रम संवत दो हज़ार बीस लाडनू मर्यादा महोत्सव में आचार्य श्री तुलसी ने साध्वी Kanakprabha को निकाय व्यवस्था पद पर नियुक्त किया। बाद में उन्हें प्रतिलेखन का समय सूचक शब्द करने का दायित्व भी दिया गया। आचार्य तुलसी के दक्षिण प्रवास के समय साध्वी Kanakprabha साथ थी। बेंगलोर प्रवास के समय साध्वी Kanakprabha ने विचार किया कि साध्वी जीवन में कार्य सिद्धि और भाव शुद्धि के लिए तप अनिवार्य है। भगवान महावीर ने भी एवं प्रथमाचार्य श्री भिक्षु ने भी तपस्या द्वारा अपनी काया और भावों को शुद्ध एवं पवित्र किया था। अतः साध्वी श्री जी ने अठाई की तपस्या की। उनके साथ उनसे प्रभावित आठ छोटी साध्वियों ने भी अठाई की तपस्या की। दक्षिण प्रवास के समय दो स्मरणीय घटनाएं साध्वी Kanakprabha जी के जीवन में घटी, जिन्होंने उनके भावी जीवन की कल्पनाओं के संकेत दे दिए थे। ग्यारह जनवरी उन्नीस सौ सत्तर को आंध्र प्रदेश के तिनतिनी गांव में आचार्य तुलसी का प्रवास हुआ। छोटे स्थान के कारण मध्याह्न में अध्ययन के लिए साध्वी Kanakprabha जी कुछ साध्वियों के साथ एक छतरी में बैठकर अध्ययन करने लगी। इतने में एक मयूर आया। पहले तो उसने साध्वियों की परिक्रमा की, फिर अचानक झपट कर साध्वी Kanakprabha जी की गर्दन पकड़कर उन पर चोंचों से प्रहार करने लगा। ललाट के बीच में प्रहार के कारण गहरा गड्ढा हो गया था। साध्वी खून से लथपथ हो गई। बड़ी कठिनाई से मयूर से पीछा छूटा। लोग कहने लगे, यह मयूर यहीं रहता है। जो लोग छतरी के दर्शन करके चले जाते हैं उन्हें यह कुछ नहीं कहता, परंतु जो इस पर बैठ जाते हैं यह मोर उसकी आंखें फोड़ डालता है। अच्छा हुआ आपके आंखें हाथों से ढकी हुई थी, इसलिए बच गई। यह किसी महात्मा की समाधि है। सभी संतों व साध्वियों ने कहा, चलो। साध्वियों ने कहा, Kanakprabha के तो तकदीर खुल गए। मजाक में कही गई बात भी उनके जीवन में सत्य हो गई। ऐसी ही एक घटना महाराष्ट्र के छोटे से ग्राम में हुई, जहां आचार्य तुलसी का पड़ाव था। एक विद्यालय में रुके। रात्रि में लगभग नौ बजे होंगे। साध्वी Kanakprabha जी एक दीवार के सहारे खड़ी खड़ी कुछ अध्ययन कर रही थी। इतने में दूर अन्य साध्वियों ने देखा, एक काला बड़ा भारी नाग अपना फन फैलाए साध्वी Kanakprabha जी पर छांव कर रहा है। साध्वियां घबरा गई और Kanakprabha जी को सावधान करने लगी। इस हलचल पर सांप धीरे से वहां से हटकर दीवार में चला गया। सभी को बड़ा आश्चर्य हुआ। आदर्श साहित्य संघ के श्री कमलेश चतुर्वेदी कहने लगे, सांप उसी पर छतरी करता है जो सम्राट बनने वाला होता है। तो साध्वी प्रमुखा जी ने मजाक में कहा, क्या मैं साम्राज्ञी बनूंगी? श्री कमलेश जी की मजाक में कही बात आगे चलकर सत्य सिद्ध हो गई। कौन जानता था यह तीसरी पास शर्मीली भोली भाली लड़की आगे चलकर Terapanth धर्म संघ की गौरव बन जाएगी। आचार्य तुलसी दक्षिण यात्रा संपन्न कर मध्य प्रदेश की यात्रा में थे। उन्नीस अप्रैल उन्नीस सौ सत्तर को महावीर जयंती की रात्रि में साध्वी प्रमुखा लाडा जी का बीदासर में देहांत हो गया। मध्य प्रदेश की यात्रा संपन्न कर आचार्य तुलसी गंगा शहर आ गए थे। विक्रम संवत दो हज़ार आठ माघ कृष्णा त्रयोदशी चौदह जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर गंगा शहर में आयोजित वृहद मर्यादा महोत्सव में आचार्य तुलसी ने साध्वी Kanakprabha को Terapanth धर्म संघ की नवीन साध्वी प्रमुखा के दायित्व की घोषणा कर उन्हें नियुक्ति पत्र दे दिया। एक तीस वर्षीय युवा साध्वी जिसका दीक्षा पर्याय मात्र ग्यारह वर्ष था, को साध्वी प्रमुखा की घोषणा ने सबको चमत्कृत कर दिया। विक्रम संवत दो हज़ार पैंतीस माघ कृष्णा सप्तमी तीन फरवरी उन्नीस सौ उनासी राजलदेसर में विशाल मर्यादा महोत्सव आयोजित हुआ। आचार्य तुलसी ने युवाचार्य मनोनयन करते हुए मुनि नथमल जी के नियुक्ति की घोषणा की। इसी अवसर पर साध्वी प्रमुखा Kanakprabha जी को महाश्रमणी अलंकरण से विभूषित किया। आचार्य श्री ने पत्र में लिखा, SadhviPramukha Kanakprabha ने सात वर्ष के स्वल्प समय में धर्म संघ के समग्र साध्वी समाज के मन में जीत हासिल की। यह प्रत्यक्ष है। इसकी सहज विनम्रता, आचार, कौशल और सेवा भावना से मैं अति प्रसन्न हूँ। अतएव इसे आज महाश्रमणी विशेषता से समलकृत करता हूँ। साध्वी प्रमुखा श्री Kanakprabha जी के बारे में साध्वी कनक श्री जी ने योग्य ही लिखा है। सफल और जनप्रिय नेता वह होता है जो संगठन के प्रत्येक सदस्य का मूल्य आंकता है, उसे सम्मान देता है और उसके साथ बराबर संवाद बनाए रखता है। इन्हीं खूबियों के कारण उन्होंने श्राविका समाज की भी भरपूर आस्था व प्रियता प्राप्त की। उनके सानिध्य में आने वाला प्रायः सभी श्रावक श्राविकाएं पूर्ण संतुष्टि और मन प्रसन्नति लेकर लौटते हैं। उनकी हंसमुख मुद्रा, नामोल्लेख पूर्वक प्रदत्त जी कारा तथा सहजता व आत्मीयता भरा मृदु व्यवहार आगंतुकों को अपनत्व के सूत्र में बांध लेता है। व्यक्तिगत या परिवार रूप से जो भी दर्शनार्थ आते हैं उन्हें वे पर्याप्त समय देती है, संभाल करती है और अपने मौलिक संस्कार सुरक्षित है या नहीं इसका पर्यवेक्षण करती है। साध्वी प्रमुखा श्री अन्यों के लिए जितनी मधुर एवं आत्मीय है, स्वयं के लिए उतनी ही कठोर है। प्रातः चार बजे से रात्रि ग्यारह बजे तक समय इतना कसा हुआ रहता है कि एक मिनट का भी मध्यावकाश नहीं। रात्रि चाहे कार्य करते हुए बारह एक बज जाए, फिर भी प्रातःकाल चार बजे उठना है तो उठना ही है। उठकर इष्ट मंत्रों का जाप, ध्यान और अध्ययन आदि के द्वारा स्वयं को भावित करती है। पार्श्ववर्तिनी साध्वियाँ कभी कभी विश्राम करने के लिए कहती है तो वे कहती हैं, लोग कितनी दूर दूर से आए हैं, कितनी कठिनाई हुई होगी, इन्हें प्रेरणा, संस्कार, समस्या समाधान व बोध देना मेरा दायित्व है। इतना कठोर श्रम करने के बावजूद वे सदा निर्भार व निश्चिंत रहती है। उनका निद्रा विजय भी सहज सिद्ध है। जिस व्यक्ति और नेतृत्व से संघ, समाज और राष्ट्र स्वयं को गौरवान्वित अनुभव करे, वह व्यक्ति निश्चित ही असामान्य होता है और अभिनंदनीय होता है। विक्रम संवत दो हज़ार उनचास कार्तिक शुक्ल द्वितीया शुक्रवार को Jain विश्व भारती लाडनू में आठ नवंबर उन्नीस सौ उन्नबे को आचार्य तुलसी ने SadhviPramukha Kanakprabha जी को संघ महानिदेशिका पद पर अभिषिक्त किया। विक्रम संवत दो हज़ार तिहत्तर श्रावण शुक्ला चतुर्दशी गुवाहाटी एक अगस्त दो हज़ार सोलह को आचार्य महाश्रमण ने SadhviPramukha Kanakprabha जी को असाधारण साध्वी प्रमुखा कहकर संबोधित किया। गणाधिपति गुरुदेव तुलसी ने एक बार फरमाया था, मैंने ऐसी महिलाएं कम देखी हैं जिनके नाम यश, पद व ख्याति की भूख न हो। मैंने साध्वी प्रमुखा को प्रत्यक्ष, परोक्ष, चौड़े छिपे हर दृष्टि से परखा है। इनके मन में न पद का कोई आकर्षण है और न पद पाकर भी कोई बड़प्पन का भाव। ऐसी साध्वी प्रमुखा को पाना मैं अपनी विशिष्ट उपलब्धि मानता हूँ। यह सबके लिए एक प्रेरणा है। छह जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे दिल्ली प्रवास के समय आचार्य तुलसी ने कहा था, आचार्य श्री कालूगणी फरमाते थे कि हमारे धर्म संघ में अनेक साधु साध्वियाँ आचार्य पद के योग्य बने। मेरे सामने ऐसे अनेक साधु साध्वियाँ हैं जो इन शब्दों को सार्थक करने में सक्षम है। एक ही उदाहरण पर्याप्त होगा, SadhviPramukha Kanakprabha बैठी है। उनकी योग्यता आचार्य पद की योग्यता से कम नहीं है। साध्वी प्रमुखा श्री यद्यपि दीक्षा पुरुष से ही साहित्य साधना में जुट गई थी, परंतु प्रत्यक्ष रूप से दीक्षा के बाद विक्रम संवत दो हज़ार इक्कीस बीकानेर चतुर्मास में संस्कृत हस्तलिखित मासिक पत्रिका पराग एवं बाद में संस्कृत प्राकृत संयुक्त पत्रिका नीरज के संपादन का दायित्व आचार्य तुलसी ने साध्वी Kanakprabha जी को दिया।
इसी वर्ष Jain विश्व भारती लाडनू द्वारा आयोजित Jain विद्या और दर्शन परिषद में SadhviPramukha Kanakprabha ने पहली बार अपना शोध पत्र पढ़ा। विक्रम संवत दो हज़ार बाईस दिल्ली चतुर्मास के पूर्व उन्होंने आचार्य तुलसी के प्रवचनों का लेखन प्रारंभ किया। यह कार्य पंद्रह माह तक चला। उनका यह संकलन बूंद बूंद से घट भरे नाम से दो भागों में प्रकाशित हुआ। दिल्ली चतुर्मास के पश्चात आचार्य तुलसी के सरदार शहर प्रवास के समय साध्वी Kanakprabha को आगम सत्यापन एवं संपादन के कार्यों में नियोजित किया गया। विक्रम संवत दो हज़ार चौबीस अहमदाबाद चतुर्मास साध्वी Kanakprabha ने दस धर्मों पर दस लेख लिखे, जिन्हें मुनि श्री नथमल जी ने भी सराहा। बेंगलुरु चतुर्मास में Kanakprabha ने प्रथम उपन्यास लिखा टूटती नाव। अणुव्रत पाक्षिक के लिए प्रश्नोत्तर, अणुव्रत गति प्रगति तथा अणुव्रत के आलोक में महत्वपूर्ण कृतियां लिखी। साध्वी प्रमुखा की नियुक्ति के पश्चात आचार्य तुलसी ने सभी को आश्वस्त करते हुए कहा, यह सर्वविदित है कि Terapanth धर्म संघ का संपूर्ण नेतृत्व आचार्य केंद्रित है। वर्तमान युगीन परिस्थितियों में ऐसी साध्वी प्रमुखा चाहिए जो माध्यम आचार्य और साध्वियों के बीच संघीय बहुमुखी गति प्रगति में भी पूरा योगदान देती रहे। अतः मुझे युगानुरूप जिस प्रबुद्ध साध्वी प्रमुखा की खोज थी वह मुझे SadhviPramukha Kanakprabha के रूप में उपलब्ध हुई। यह संघ का सौभाग्य है। दक्षिण भारत के प्रवास के पश्चात आचार्य तुलसी के निर्देश से साध्वी Kanakprabha जी ने यात्रा ग्रंथ लिखा। यह उनका प्रथम अनुभव था, फिर भी एक हजार पृष्ठों का यह ग्रंथ उत्कृष्ट बना। ग्रंथ का नाम आचार्य श्री तुलसी दक्षिण के आंचल में। स्वयं आचार्य तुलसी ने इस ग्रंथ के लिए लिखा है।
यात्रा विवरण की यात्रा करते समय अतीत के घटना प्रसंग स्मृति के दर्पण पर अपना प्रतिबिंब ही नहीं छोड़ते, एक साक्षात अनुभूति को तरंगित कर देते हैं। मैं स्वयं जब इसे पढ़ता हूँ तो प्रतीत होता है कि इस समय भी मैं दक्षिण भारत की यात्रा कर रहा हूँ। साध्वी प्रमुखा घोषणा हुई। उस समय SadhviPramukha Kanakprabha जी श्रीमद जयाचार्य द्वारा रचित भगवती की जोड़ जैसे ग्रंथ का संपादन कर रही थी। साथ ही आचार्य तुलसी के साहित्य को संपादित करने का कार्य भी अपने हाथ में ले रखा था। इक्कीस दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे लाडनू विकास महोत्सव का पावन प्रसंग गुरुदेव तुलसी की महत्वपूर्ण रचनाएं आचार बोध, संस्कार बोध और व्यवहार बोध साध्वी प्रमुखा ने संपादित कर भाष्य सहित एक पुस्तक बना दी, नाम संबोध। उपरोक्त के अलावा भी साध्वी प्रमुखा ने अनेक पुस्तकें लिखी, जिसमें पंद्रह के लगभग काव्य एवं गद्य साहित्य, बारह यात्रा साहित्य की पुस्तकें तथा आठ के लगभग संपादित ग्रंथ है। आचार्य श्री तुलसी की आत्मकथा मेरा जीवन मेरा दर्शन अनेक भागों में लिखी है। यह बड़ा उत्कृष्ट ग्रंथ बना है। ग्रंथ को एक बार पढ़ना प्रारंभ कर दें तो व्यक्ति बीच में छोड़ ही नहीं सकता कि आ, किसी आवश्यक कारणवश यदि छोड़ना भी पड़ जाए तो उसका मन उसी में घूमता रहता है। इनके अतिरिक्त आचार्य श्री के काव्य साहित्य, प्रबंध काव्य गीत तथा प्रवचन पाथेय के शताधिक ग्रंथ का साध्वी प्रमुखा ने कुशल संपादन किया है। आचार्य महाप्रज्ञ ने उदयपुर प्रवास उन्नीस सौ छियासी के समय कहा था, मैं SadhviPramukha Kanakprabha जी की हजारों बार प्रशंसा करूं तो भी कम है। सक्षम होते हुए भी पद के प्रति इतनी निष्प्रहता इन्होंने धर्म संघ की परंपरा को एक नया मोड़ दिया है। ये साधुवाद की पात्र बनी है। व्यस्त से व्यस्त क्षणों में भी एवं कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी SadhviPramukha Kanakprabha जी को कभी विचलित, व्यग्र या विक्षुब्ध होते नहीं देखा।
वे पाँच सौ साध्वियों का नेतृत्व करती है। उनका मार्गदर्शन अनुशासन करते समय आदेश निर्देश या उपलब्धि भी देना पड़ता है, पर उनके चित्त और चेहरे पर कभी आवेश या उद्विग्नता की रेखा देखने को नहीं मिलती है। ये धृति संपन्न है। वे स्वभाव से कोमल और मिलनसार है। उनके व्यवहारों में लोच है, फिर भी वे अपने सिद्धांतों के प्रति दृढ़ है। उनके साथ समझौता कभी नहीं करती। साध्वी प्रमुखा श्री की सफलता और विकास का रहस्य यही है कि वे न तो अपनी महानता को लादे फिरती है और न ही अपने बारे में विशेष सोचती है। उनकी महानता की आधारशिला है समर्पण एवं विनय। अकर्ता भाव ने उनकी कार्यक्षमता को और अधिक निखारा है। राजस्थानी कवि कन्हैयालाल सेठिया ने साध्वी प्रमुखा जी को एक पत्र संप्रेषित किया। साध संत्या देख्या घणा, थे सब स्यूं सिरमोर, तुलसी जीसा पारखी हुए न कोई और। सिरे सत्या ने मैं करूं बनना बारंबार, अनुकंपा है आपरी कद भूलूं उपकार। साध्वी प्रमुखा श्री जी ने उन्हें काव्य में ही प्रत्युत्तर दिया। तुलसी युग का अग्रणी सुकवि कन्हैया लाल, सारस्वत भंडार पर पायो विरुद्ध विशाल। संत हुआ तुलसी जिस्या सदी बीसवीं धन्य, तुलसी चरण सरोज री सेवा मिली अनन्य। गुण देखे संसार में गुणी मिनखरी दीठ, गुण गाथा गावे सहज पक्त चले अदीठ। उणे खुणे में पड़्या मां सरी का पाषाण, पड़ी नजर गुरुदेव की ओ मोटो आसान। बीज के अंकुरण से लेकर बरगद बनने तक की यात्रा समर्पण का ही चमत्कार है। आस्था और भक्ति ये दोनों समर्पण की ही दो कोपलें हैं, जिन पर अंकित है संभावनाओं के वटवृक्ष की संपूर्ण कहानी। साध्वी Kanakprabha जी का जीवन भक्ति और समर्पण से ओतप्रोत है। आचार्य महाप्रज्ञ के पदाभिषेक के समय श्रद्धेय आचार्य प्रवर ने महाश्रमणी जी को महासती एवं महाशक्ति संबोधन कर उनका अभिनंदन किया। इस बदली परिस्थितियों में भी उन्होंने अपने व्यक्तित्व की गरिमा और गहराई पर आंच नहीं आने दी। उनका जीवन मंत्र है, जो गुरु करते हैं वही सही है, उसमें ही सबका हित निहित है। विश्वास से विश्वास बढ़ता है। पूज्यवरों ने भी आपकी एकनिष्ठता पर अगाध विश्वास किया। आपकी क्षमताओं का संघीय सेवाओं में भरपूर उपयोग किया और शासन में निरंतर आपका मान सम्मान बढ़ाया, अनुग्रह बरसाया। आचार्य महाश्रमण ने साध्वी श्री को असाधारण साध्वी प्रमुखा संबोधन किया। SadhviPramukha श्री Kanakprabha जी के इस अमृत महोत्सव के अवसर पर जीवेद शरद शतम की कामना करते हैं। इन्हीं भावनाओं के साथ विजय नाहर, आपने इस पूरे कहानी को सुना, इसके लिए आपका आभार। आप इसको अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाएं। इस कहानी के लेखक श्री विजय नाहर हैं, जो भारतीय इतिहासकार हैं। उन्होंने भारतीय इतिहास के इस कहानी के लेखक हैं विजय नाहर, जो भारतीय इतिहासकार एवं लेखक हैं, जिनके सत्रह से अधिक ग्रंथ भारतीय इतिहास के छह सौ ईस्वी से लेके बारह सौ ईस्वी तक के कालखंड पर प्रकाशित हुए हैं। यह एक ऐसा कालखंड है जिसे आज तक अंधकार का युग कहा गया है, मतलब जिस युग में कोई भी सम्राट पैदा नहीं हुए। ऐसे कालखंड में विजय नाहर जी ने ऐसे सम्राट खोज निकाले हैं जो आज तक भारतीय इतिहास में नहीं है। ऐसे ऐसे तथ्य खोजे हैं जिनका वर्णन आज तक भारतीय इतिहास से छुपाया गया या जिनको इग्नोर किया गया। इसी के साथ लेखक की लेखनी अनेक आध्यात्मिक एवं धार्मिक गुरुओं के विषय में भी बहुत सिद्ध है। उन्होंने Terapanth धर्म संघ के प्रथम आचार्य आचार्य भिक्षु पर मृत्युंजय महायोगी आचार्य भिक्षु एवं आचार्य तुलसी पर युग दृष्टा युग पुरुष आचार्य तुलसी ग्रंथ का लेखन किया है, जिसका विमोचन आचार्य श्री महाश्रमण जी ने किया है।
इसके साथ ही इन्होंने आचार्य महाप्रज्ञ पर महामानव आचार्य महाप्रज्ञ एवं साध्वी प्रमुखा जी Kanakprabha जी पर भी पुस्तक लिखी है। साथ ही भविष्य में वह श्री जयाचार्य जी पर भी पुस्तक लिख रहे हैं।